हमें यहां अच्छा मुकाबला देख बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ बहुत ही बड़िया शॉट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बाज ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉम में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है वोहो जब ये मारना शुरू करते हैं इनको रोकना मुश्किल है इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंद कहां मारेंगे सब्सक्राइब करनेक्शन और गेंद का इस सीधा हवाई यात्रापर हम एक रोमान्चक खेल देख रहे हैं अच्छा लगड़ाए कि दर्शक भीस में शामिल है कि एक बार मारा है क्या वो दुबारा मार पाएंगे बना शोट लगाया उच्छा भी था लंबा भी था बल्ले का बीचो बीच से था बहुत लै में नजर आ रहे हैं उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका और दूसरे शोर पे भी तेज गेंद बास को ही लाया जा रहा है बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए गैप में खेल दिया है क्या ये दो रन ले सकते हैं यहाँ बहुती बढ़िया फिल्डिंग ऐसी फिल्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा बल्ले बास तो पड़ा भी और जणा भी लगाया चक्का एक बड़ा शोट तो ओर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तबदील करने की कोशिश करनी होगी बिल्कुल चक्कमा खा गये हैं वहां रन्रेट बढ़ानी की कोशिश में निराश लग रहे हैं वहां मेरी माने तो अपने आपको खुश किसमत समझें जो अब एक्रीज पे ही खड़े हैं सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कि फील्डर है कवर पर कि अगया है और बड़ा शॉट मार भी दिया तुफानी चक्का शेत रक्षन में तब दिली अब पता नहीं भाईया ये गिंद कहां जाएगी पूरी तरह मिस्स किया वहाँ इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ गेन की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहाँ बोलर अपने पसंदीदा छोड़ से गेंद बाजी करते हुए पूरी पारी इनका जरूर मनोबल उपर करेगी पूरी पारी इनका जरूर मनोबल उपर करेगी विप्र नहीं जर करते हुएंग जर विप्र गेन जरूर मनोबल उपर रहँ